नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल मोटिवेट स्किल पर जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं बहतरीन फिल्म रिव्यूज। आज हम बात करने वाले हैं घुर्चडी फिल्म के बारे में जो 9 अगस्त से जियो सिनेमा पर स्ट्रीमिंग हो रही है। इस फिल्म में हैं संजय दत, रवीना टंडन और पार्ख सम्थान जैसे बहतरीन कलाकार। तो चलिए शुरू करते हैं इस फिल्म का रिव्यू। घुर्चडी एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है जो शादी और रिष्टों की जटिलताओं पर आधारित है। फिल्म की कहानी शुरू होती है अर्जुन, संजय दत और कविता, रवीना टंडन के इर्दगिर्द जो एक दूसरे से प्यार करते हैं लेकिन उनके परिवारों में काफी खटपट है। इसी बीच उनकी जिन्दगी में आता है एक नया मोर जब उनकी मुलाकात होती है युवा और चार्मिन रोहन पार्थ सम्थान से जो अर्जुन के भतीजे का रोल निभा रहा है। संजय दत ने अर्जुन के किरदार में जान डाल दी है। उनकी अदाकारी फिल्म को एक नया आयाम देती है। रवीना टंडन भी कविता के किरदार में शानदार लगी है। उनकी और संजय की केमिस्ट्री फिल्म की जान है। पार्थ सम्थान ने भी अपने किरदार रोहन को बखूबी निभाया है और उनके कॉमिक टाइमिंग ने फिल्म में चार चांद लगा दिये हैं। निर्देशक ने फिल्म को काफी मनोरंजक और रोमाचक बनाया है। फिल्म का स्क्रीन अपले काफी टाइट है और कहीं भी बोर नहीं होने देती। हर सीन को बहतरीन धंग से शूट किया गया है और संगीत भी कहानी के साथ अच्छी तरह मेल खाता है। गाने और बैक्ग्राउंड म्यूजिक फिल्म के मूर को सही तरीके से प्रस्तुत करते हैं। फिल्म की सबसे बड़ी ताकत है इसके कलाकारों का शानदार प्रदर्शन और इसकी मजेदार कहानी। हलांकि कुछ जगहों पर कहानी थोड़ी खींचती हुई लगती है, लेकिन कुल मिलाकर फिल्म दर्शकों को बांधे रखती है। घुर्चडी एक मनोरंजक फिल्म है जिसे आप अपने परिवार के साथ देख सकते हैं। इसमें कॉमेडी, रोमास और इमोशन का बहतरीन मिश्रण है, तो अगर आप इस वीकेंड कुछ हलका-फुलका और एंटर्टेनिंग देखना चाहते हैं, तो घुर्चडी आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस हो सकती है। अगर आपको हमारा ये रिव्यू पसंद आया हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ, कमेंट में हमें जरूर बताएं कि आप इस फिल्म के बारे में क्या सोचते हैं। धन्यवाद, फिर मिलेंगे एक नए रिव्यू के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और फिल्में देखते रहें।